हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी दे रहा हूँ स्प्लिट एसी के बारे में, जिनका एसी हाई वोल्टेज की वजह से खराब हो चुका है, जल चुका है, एसी का पीसीबी खराब हो चुका है। तो आपको क्या आइडिया यूज़ करना है जिनके वजह से आपका कम से कम पैसे में ठीक हो जाएगा। नहीं तो मेरे तरह अगर आप गलती करते हैं तो पाँच से छह हज़ार रुपए का नुकसान का सामना करना पड़ जाएगा। तो चलते हैं वीडियो की ओर और आप लोगों को दिखाता हूँ कि हमारे एसी के साथ क्या परेशानी थी और हमने किस तरीके से रिपेयर करवाया और कितना खर्चा आया। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा Godrej का स्प्लिट एसी है जो कि non inverter एसी है। तो मैं इसको ऑन करके देखता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं रिमोट से ऑन कर रहा हूँ तो ऑन नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले आपको स्टेबलाइजर के पास आना है और वहाँ पे देखना है डिस्प्ले शो हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो आपको मेन कनेक्शन में आना है, मेन एमसीबी पे आना है। तो यहाँ पे देखने को मिला एमसीबी डाउन था। तो इससे अंदाज़ा आप कर सकते हैं कि हाई वोल्टेज आया था किसी टाइम। तो एमसीबी को फिर से ऑन कर लेना। ऑन करने के बाद यहाँ पे स्टेबलाइजर हमारा रन हो रहा है। अब देखते हैं एसी की ओर फिर से। दोबारा फिर से मैं ट्राई करता हूँ ऑन करने का। तो यहाँ पे रिमोट से ऑन कर रहा हूँ तो ऑन नहीं हो रहा है, इसका मतलब कुछ फॉल्ट है। तो इंडोर यूनिट के फ्रंट पैनल को खोलने से पहले आप जितना भी एसी का मेन लाइन है उसको डिस्कनेक्ट कर ले, अनप्लग कर ले स्टेबलाइजर को। फिर हमने पावर बॉक्स खोला। पावर बॉक्स खोलने के बाद यहाँ पे मेन लाइन टेस्ट करने के बाद यहाँ पे पता लगा कि यहाँ पे एसी सप्लाई है, करंट मतलब आ रहा है। तो हमने फाइनली कंप्लीट एसी को खोल लिया और यहाँ पे एमसीबी बॉक्स जो है इंडोर के अंदर इनको भी खोला बॉक्स को। तो यहाँ पे हमने सर्च भी स्टार्ट कर दिया कि कहाँ फॉल्ट है आके। तो सबसे पहले आपको फ्यूज को ही चेक करना है किसी भी पीसीबी में। तो यहाँ पे जो फ्यूज है उनके ऊपर कवर लगा हुआ है। तो कवर को खोलने के बाद यहाँ पे हमने देखा ये जो फ्यूज है ये ख़राब हो चुका है। तो ये कांच वाला फ्यूज पंद्रह एम्पियर का था, ये ख़राब हो चुका है, जल चुका है। तो मार्केट से आपको इसी टाइप का फ्यूज लाना है जो कि पंद्रह एम्पियर का हो। तो हमने बहुत सारा फ्यूज ला के रखा था। तो फ्यूज के कंफर्मेशन के लिए हमने यहाँ पे कंटिन्यूटी टेस्ट भी करा कि फ्यूज प्रॉपर वर्क कर रहा है, मतलब सही। देन आपको फ्यूज को लगा लेना है, साथ ही इनके ऊपर जो कवर था उनको भी कवर कर लेना है। तो यहाँ पे पीसीबी बोर्ड को आप देख लें, जैसे पहले था उसी तरह से यहाँ पे हमने सारा चीज़ कर लिया। यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूज। तो हमने फ्यूज लगाने के बाद एसी को जैसे ही ऑन किया तो फ्यूज जल गया दोबारा से। फिर हमने तीसरे बार टेस्ट किया, फ्यूज लगा के फिर से जल गया हमारा और काफ़ी तेज़ स्पार्क हुआ था। तो फिर से हमने देखा पीसीबी में जो एमओवी था वो जल चुका था। और जब हमने पीसीबी को बैक साइड देखा तो यहाँ पे माइक्रो कंट्रोलर का जो भी आईसीस वगैरह था वो जल चुका था, जिनकी वजह से फ्यूज बार-बार जल रहा था। तो काफ़ी यहाँ पे देख सकते हैं बुरी तरीके से जला था हाई वोल्टेज के वजह से। तो हमने Godrej के टोल फ्री नंबर से बात किया और कंप्लेन रजिस्टर्ड कराया। तो यहाँ पे चार्जेस देख सकते हैं जो कि कंपनी के तरफ़ से है और नया पीसीबी का है चार्जेस, मतलब साढ़े चार हज़ार का खर्च पड़ा हमें। तो फ्रेंड्स, मैं जो कंपनी द्वारा पीसीबी हमने लगवाया उनका खर्च की बात करूँ तो तकरीबन पैंतालीस सौ रुपये हमें लग गया, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो यही पैंतालीस सौ अगर आप बचाना चाहते हैं, थोड़ा सा आइडिया लगाना चाहते हैं, तो आपको करना क्या होगा, अगर ये सिचुएशन आपके साथ हो जाए, एसी हाई वोल्टेज की वजह से पीसीबी ख़राब हो जाए, तो आपको एक दो दिन का टाइम लेकर अपने एरिया में अच्छे से पता करें कि कोई PCB repair करता हो। हमने यही गलती करा कि सबसे पहले हमने कंपनी द्वारा पीसीबी लगवाया, फिर बाद में पता किया कोई पीसीबी बनाता हो एरिया में, तो पता लगा PCB repair होता है। और हमने वही चीज़ कराया, पीसीबी जो ओल्ड था, जो जल चुका था, उनको हमने रिपेयर करवाया और मात्र छः सौ रुपये में वो हमें रिपेयर करके दिया। और फ्रेंड्स, PCB repair करने के बावजूद भी जितने भी फंक्शंस है वो सारा प्रॉपर काम कर रहा है और मैं करीब एक महीने से यूज कर रहा हूँ, कोई परेशानी नहीं हुई है। तो आप ऐसी गलती ना करें। तो वीडियो पे बने रहे, मैंने क्या रिपेयर करवाया और कैसे काम कर रहा है ये भी दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मार्क भी है जलने का, जो कि ये एरिया जो है कॉशन से लिखा हुआ है हाई वोल्टेज, इसी के इसी के बैक साइड में हमारा जो आईसी था वो जला था, तो उसी आईसी को रिमूव किया उन्होंने, जो कि अवेलेबल वो आईसी नहीं था, तो उनके जगह पे एक चाइनीज़ कोई आईसी है वो लगाया है। मैं दिखा रहा हूँ। इस वीडियो में कंप्लीट रिपेयर करने का तरीका नहीं मैं बता पाया, नहीं दिखा पाया, बस ये दिखा रहा हूँ कि वो जो आईसी था नहीं मिला, उनके जगह पे ये आईसी लगाया है। मैं अगला कोई वीडियो बनाता हूँ इस पे, जो कि किस तरह से कनेक्शन हुआ है वो भी मैं दिखाना चाहूँगा, ताकि आपको हेल्प मिल सके रिपेयर में। तो फ्रेंड्स, यही था रिपेयरिंग का प्रोसेस। एक छोटा सा आईसी के वजह से ये पीसीबी ख़राब हुआ था और ये हमारा सिर्फ छः सौ रुपये में ठीक हुआ है। तो आप लोग को यही सजेस्ट करूँगा कि जब भी ख़राब पीसीबी हो तो आप सबसे पहले लोकल में ट्राई करें रिपेयर करवाने की, नहीं होता फिर लास्ट ऑप्शन है आप कस्टमर केयर के द्वारा बात करके आप एसी को ठीक करा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं वही ओल्ड पीसीबी हमने यहाँ पे लगाया और चेक भी करा फर्स्ट टाइम।
तो यहाँ पे हमने सप्लाई भी दिया। सप्लाई देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ हमारा पीसीबी लगा हुआ है, यहाँ पे लाइट देख सकते हैं रेड कलर का। वहाँ जलने के बाद यहाँ पे पैनल पे भी यहाँ पे टेम्परेचर शो होने लगा है। मतलब ये जो है पीसीबी हमारा वर्क करने लगा है। फाइनली हमने रिमोट से भी चेक करा, वो भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। मतलब मैं बहुत खुश हुआ कि पीसीबी भी रिपेयर होता है और काफ़ी कम प्राइस में। तो आपको भी पीसीबी से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपको हेल्प करूँगा और जवाब मिलेगा। Thank.